नमस्ते दोस्तों दोस्तों प्रस्तुत है झूठा सच उपन्यास में देश के भविष्य का भाग नंबर सोलह। कनक को जालंधर से आए दो बरस हो गए थे। कांता कनक को समझाकर लौटा ले जाने के लिए दिल्ली गई थी, पर निष्फल जालंधर लौटी थी। पुरी कांता से मिलने गया था। कांता उसे क्या कहती? बात टाल दी। भाई, जितना समझा सकती थी समझाया, पर उसकी तो खोपड़ी में जो समा जाए उससे टल नहीं सकती। तुम क्या नहीं जानते? परंतु पुरी ने प्रयत्न नहीं छोड़ा। उसने कनक को पत्र लिखे। पत्रों के उत्तर नहीं आए तो इसके बाद वह पंडित जी को लगभग प्रति मास पत्र लिखता रहा। पुरी पंडित जी को विनय से मोहतरिम आदरणीय संबोधन कर साहित्यिक शैली में पत्र लिखता था। पत्र में विधानसभा समितियों, सार्वजनिक कामों तथा नाजिर के कारण व्यस्तता का जिक्र रहता था। जया और कनक के स्वास्थ्य के विषय में चिंता रहती थी। जया और अब कैसी लगती है, कैसी बातें करती है, उसे देखे इतने दिन हो गए। उसका ताज़ा चित्र भेज सके तो कृपा होगी। वह अपने पापा को याद करती है या नहीं? घर की तो जो अवस्था होगी आप स्वयं कल्पना कर सकते हैं। घर की मालकिन के बिना। ज्यों ज्यों समय बीत रहा था, पंडित जी की चिंता बढ़ती ही जा रही थी। पंडित जी ने मन को समझा लिया था कि समय का मरहम घावों को ठीक कर देगा। अब वह आशा टूट रही थी। सन चौवन में कंचन और नरोत्तम का विवाह हो गया था। कंचन नरोत्तम के साथ कानपुर चली गई थी। दिल्ली के पत्रों में कनक को काफ़ी काम मिल गया था। वह अच्छी खासी जम गई थी। सप्ताह में तीन दिन संध्या समय एक राजदूतावास में Hindi पढ़ाने भी जाती थी। एक पाक्षिक Hindi पत्र में नियमित काम था। अंग्रेजी से Hindi में अनुवाद का काम भी मिल जाता था। मेहनत बहुत पड़ती थी, परंतु अढ़ाई तीन सौ मासिक या कुछ अधिक भी बन जाता था। कनक ने जिद करके नया हिंद प्रेस दो सौ रुपये महीने पर ठेके में दे दिया था। पंडित जी ने नया ढंग अपना लिया था। चाय, दूध, फल, मांस सब छोड़ दिया था। खुश्क रोटी और उबली हुई तरकारी ही खाना चाहते थे। कनक को यह बुरा लगता था। पंडित जी कहते, बेटा इस उम्र में सेहत के लिए परहेज जरूरी है, पच नहीं पाता तो तकलीफ होती है। पुरानी पोशाक, बंद गले का कोट और चूड़ीदार पजामा और पगड़ी छोड़कर आधी बाह का ढीला कुर्ता और सीधा पजामा पहनने लगे थे।
पगड़ी अनावश्यक बोझ लगती थी। अपने पहनने के कपड़े स्वयं धोना चाहते थे। कनक झुंझला उठी, पिताजी ये क्या कर रहे हैं? पंडित जी बहुत स्नेह से समझाते, बेटा इससे जरा हाथ पांव हिल जाते हैं। सोचो दिन भर खाट पर पड़े रहने से दो रोटी की भूख भी नहीं लगती। खाने के लिए रुचि हो इसलिए भूख तो लगनी चाहिए। पंडित जी चाहते थे स्वास्थ्य ठीक रहने के लिए संध्या का खाना बंद कर दें, परंतु कनक भी खाने से इनकार कर देती थी। वे विवश हो जाते। पंडित जी की एकमात्र चिंता और दिल बहलाव जया ही थी। वे उसके साथ उसकी ही आयु के बनकर बातें करते रहते थे। उसे मौखिक अंग्रेजी पढ़ाते रहते थे, स्पेलिंग और पहाड़े याद कराते, कहानियाँ सुनाते रहते। उसे नहलाने धुलाने के लिए उत्सुक रहते थे, परंतु बाल नहीं बांध पाते थे। गिल प्राय आता रहता था। पंडित जी उससे इकबाल, गालिब और सूफी शायरों के काव्य के संबंध में बात करने लगते थे। सामयिक राजनीति की चर्चा करते तो अंतिम बात सदा एक ही कहते, आदमी सही रास्ते पर तभी चल सकता है जब सेल्फलेस, निस्वार्थ हो। समाज के विकास में हर एक पीढ़ी अपना कर्तव्य पूरा कर चली जाती है। भविष्य की जिम्मेदारी और मोह व्यर्थ है। पंडित जी राजनीति की बात करते करते जीवन मृत्यु की बातों में बह जाते। मृत्यु की अनिवार्यता के संबंध में कई शेर कह जाते। कैद हयात बंदो गम दोनों असल में एक है। मौत से पहले आदमी इससे निजात पाए क्यों? आखिरी बात होती, बरखुरदार, जिस्म तो लहू और गोश्त की मशीन है, चेतना इस मशीन से उत्पन्न गति है। मशीन तो एक दिन घिस जाएगी, घिसी हुई मशीन चलेगी तो लड़खड़ाती हुई, उसका क्या गम है? जिंदगी का मोह तो मज़े के लिए ही है। जिंदगी तमाशा है न, हर तमाशे का खात्मा जरूरी है। तमाशा खत्म हो जाए तो कौन बैठा रहता है? ऐसे ही रूह भी उठकर चल देती है। पंडित जी कहका लगाकर हंस पड़े। कांधों पे है जनाजा तो मुल्क अदम में रूह, कोसों निकल गया है प्यादा सवार से। गिल बहुत तन्मय मुद्रा से पंडित जी की बात सुनकर सराहनापूर्ण समर्थन करता रहता, मानो अनेक प्रकार से अनेक बार सुने हुए वह दार्शनिक सत्य पहली बार सुन रहा हो। मन में ख्याल आ जाता, जन्मांतर और आत्मा की चर्चा इस देश के लोगों का सबसे बड़ा मनोरंजन है। यह परंपरा से हमारा राष्ट्रीय मनोरंजन बन गया है। कनक समीप बैठी या किसी काम में लगी ऐसी बातें सुनकर गहरी सांस ले लेती। ख्याल आ जाता, पिताजी अपने आप को समेट रहे हैं।
उसे ऐसे प्रसंग अच्छे नहीं लगते थे। जो होना है वह तो होगा ही, उसकी चर्चा में क्यों डूबे रहें। पंडित जी सभी चिंताओं से मुक्त हो जाना चाहते थे। अब कांता और कंचन की चिंता का कोई कारण नहीं रहा था, परंतु कनक की चिंता उन्हें पल भर को भी नहीं छोड़ती थी। अपनी इस बेटी को वह असाधारण समझते रहे थे। वह सदा ही उनके लिए असाधारण परिस्थितियां और चिंताएं भी उत्पन्न करती आई थी। पिता को अधिक चिंता देकर वह उनका अधिक ध्यान भी पाती रहती थी। जैसे माता पिता रोगी अवस्था अथवा कठिनाई में फंसी संतान के लिए अधिक आतुर रहते हैं। पंडित जी पुरी का पत्र आने पर कनक को दिखा देते थे। उत्तर देते समय कह देते थे, तुम लिखो तो बता देना, मैं भी लिख दूंगा, अपने लिफाफे में ही रख देना। कनक मौन रह जाती। पंडित जी पुरी को सहानुभूति और सांत्वना भरा पत्र दे देते थे। ऐसे प्रत्येक अवसर पर पंडित जी कई चिंता में डूबे रहते। इस लड़की का क्या होगा? सौभाग्य से पुरी शांत स्वभाव और सहनशील है, परंतु प्रत्येक बात की सीमा होती है। यह लड़की अपना भविष्य बिगाड़ रही है। इसे असहयोग किए बिना तीन साल हो चुके हैं। इसका विचार बदलने का कोई लक्षण दिखाई नहीं देता। यह कैसी चोट है जिसका दर्द समय से भी दूर नहीं हो रहा है। मैं अब कितने दिन का मेहमान हूँ। पुरी ने यदि खिन्न होकर कुछ और कर लिया तो क्या होगा? पंडित जी कनक को तीन साल से शांति, क्षमा और सहनशीलता के उपदेश देते आ रहे थे। कनक चुपचाप सुन लेती थी। उसका व्यवहार ऐसा हो गया था कि पुरी से अपने संबंध को भूल चुकी हो। पंडित जी इस विषय में कनक से ब्यौरे से चर्चा भी नहीं कर सकते थे। अक्टूबर में फिर पुरी का पत्र आया। इस पत्र में पुरी की ओर से निराशा की ध्वनि स्पष्ट थी। उसने अंत में लिखा था, पिताजी आप ही बताइए इस विषय में मुझे क्या करना चाहिए? क्या आप समझते हैं मैंने पर्याप्त शांति और धैर्य नहीं रखा है? क्या मुझे घर और गृहस्थी की आवश्यकता नहीं है? मैं किस अपराध का दंड भोग रहा हूँ? पंडित जी पुरी की ध्वनि से भयंकर चिंता में डूब गए। स्पष्ट था पुरी के धैर्य की सीमा आ गई थी। संध्या समय कनक लौटी ही थी कि पंडित जी ने पुकार लिया, बेटी पुरी का पत्र आया है, जवाब दोगी तो बता देना, मैं भी चंद संतरे लिख दूंगा। और पत्र उसके हाथ में दे दिया था। वह पत्र पंडित जी को अपने सिरहाने रखे दीवाने गालिब के नीचे मिला। कनक ने पत्र का उत्तर देने की कोई सूचना पिताजी को नहीं दी। पंडित जी के पास एक ही उपाय था। उन्होंने जालंधर से कांता को बुलाकर कनक को समझाने का अंतिम प्रयत्न करने का निश्चय किया।
पंडित जी ने कांता को दो अनुरोधपूर्ण पत्र लिखकर आवश्यक काम से दो दिन के लिए दिल्ली आने के लिए लिखा था। कांता ने कनक को पत्र लिखकर बुलाए जाने का कारण पूछा। कनक ने उत्तर दिया, मुझे तो ऐसी कोई बात मालूम नहीं है। पिताजी अपनी चिंता छिपाते हैं, पर वे निश्चय ही चिंतित बहुत हैं। मैं क्या बता सकती हूँ? आपको बुलाया है, मिले भी दो बरस से अधिक हो गए। आप ज़रूर ज़रूर आएँ, मुन्ने और नानों को भी ले आएँ। कांता दिल्ली आई थी। कनक अपने काम पर चली गई तो पंडित जी ने कांता को पुरी का पत्र दिखाकर चिंता प्रकट की। बेटा, पुरी अधीर हो रहा है तो उसे क्या दोष दे सकते हैं? तीन साल हो चुके हैं, कन्नी को समझाना चाहिए। अगर पुरी ने कोई बुरा व्यवहार भी किया है तो दुनिया में किस भूल को क्षमा नहीं किया जा सकता। जीवन को भूलों पर बलिदान नहीं करना चाहिए। जीवन को भूलों से ऊपर उठाना चाहिए। बेटा, तुम कन्नी की माँ के समान हो, तुम ही उसे समझाओ। कांता पिता के सामने दूसरी खाट पर बैठी सिर झुकाए सोचती रही। पिताजी को अब ऐसे ही कुछ कहकर बहला देना संभव नहीं था। इसी चिंता में उनका शरीर गलता जा रहा था। इसी चिंता के कारण पिता ने उसे जालंधर से बुलाया था। कनक की ओर से उसके अतिरिक्त बोलने वाला भी कौन था? पिता भी और किससे बात कर सकते थे? पिता चिंता में घुलते रहे। यह वह कैसे सह सकती थी? वह जानती थी कनक जालंधर नहीं जाएगी। उसे विवश करना भी न्याय नहीं था। कांता दो बच्चों की माँ और घर में सबसे बड़ी थी। उसका भी उत्तरदायित्व था। कांता ने कुछ पल सिर झुकाए अपने नाखूनों की कोरों को एकाग्रता से देखकर कह दिया, पिताजी, कन्नी का इसमें कोई दोष नहीं है। कांता गर्दन झुकाए थी, परंतु पंडित जी की उत्सुक दृष्टि को अपने चेहरे पर अनुभव कर रही थी। इतनी बात से उसका क्या समाधान हो सकता था? बात करना अनिवार्य था। तटस्थता का भाव लाने के लिए अंग्रेजी में बोली, इन लोगों के मैरिज रिलेशंस, दाम्पत्य जीवन अच्छे नहीं हैं। उसने कह दिया, पर यह तो रहस्य को और उलझा देना हुआ। कांता ने फिर साहस किया, पूरी बहुत नर्वस नेचर, निर्बल स्नायु है। इन्होंने एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर से भी बात की थी। डॉक्टर का ख्याल है कि वह साइकोपैथिक केस है, रुग्ण मानस है। बेचारी को चुपचाप घर में रहने भी नहीं देता, सता सता कर जाने क्या संतोष पाता है। कांता कठिन बात कह चुकी थी तो अपनी बात पक्की कर देने के लिए और भी कहा, अच्छा लेखक है, राजनीतिक आदमी है, बातें बना लेता है, परंतु उसमें कोई आचार निष्ठा नहीं है। कन्नी पहली बार अचानक जालंधर उसके मकान पर पहुंच गई थी तो उसके साथ एक दूसरी रिफ्यूजी लड़की थी। कन्नी को मालूम नहीं था। मालूम क्यों नहीं हुआ? यह तो अपनी जिद में थी।
एक बार वचन दे दिया था तो फिरना नहीं चाहती थी। पुरी के दिमाग में अब भी वही लड़की समाई जान पड़ती है। कांता गर्दन झुकाए थी। उसे पिता का गहरा निश्वास सुनाई दिया। उसने आश्वासन पाया, पिताजी समझ गए। कांता आई हुई थी, इसलिए कनक तीन बजे ही अपने काम से लौट आई कि बहन शायद घूमने या खरीद फरोख्त के लिए बाजार जाना चाहे। उसने कांता से तारा की बहुत प्रशंसा की थी। बहन चाहेगी तो उससे भी मिला देगी, तीनों बाजार या सिनेमा चली जाएंगी। कनक ने कांता को अपनी कोठरी में न देखकर पंडित जी की कोठरी में झांका। पिताजी पलंग पर गंभीर निश्चल बैठे हुए थे। कांता उनके सामने पलंग की पाटी पर गर्दन झुकाए बैठी थी। कनक पीछे हट गई। कांता कनक की कोठरी में आई तो कनक ने पूछ लिया, क्या बात है, पिताजी क्यों परेशान हैं? कांता ने पूरी बात कनक को बता दी। कनक ने अपने माथे पर हाथ मारकर कहा, पिताजी को इन झगड़ों से परेशान करने की क्या ज़रूरत थी? देखती नहीं है चिंताओं से उनकी सेहत की क्या दशा हो रही है। चिंता तो तुम्हें जालंधर भेजने की थी, तुम्हें समझाने के लिए ही तो मुझे बुलाया था। मैं कुछ न कहती तो कुढ़ते ही रहते कि तुम स्वयं जिद कर रही हो। अब बात तो खत्म हुई। क्या खत्म हुई? कनक की आंखों में आंसू भर आए। मैं तो सभी को दुख देने के लिए पैदा हुई थी। वह माथा पकड़कर खाट पर लेट गई। जया मम्मी मम्मी पुकारती कोठरी में आ गई। उसने माँ का आंचल खींचकर बताया कि गुड़िया को नहलाते नहलाते उसका फ्राक भीग गया था। कनक ने चेहरे से आंचल नहीं हटाया। कांता ने जया को लाड से बाहों में ले लिया और दूसरे कमरे में ले गई। पाँच बजे कांता ने आवाज़ दी, कन्नी उठो, मुझे नानो और कक्कू के लिए कुछ कपड़े लेने हैं, इनके लिए भी पैंट का कपड़ा लेना चाहती हूँ। कनक ने उठकर हाथ मुंह धोए, बाहर जाने के लिए साड़ी बदली। सोचा जया साथ चलने के लिए जिद करेगी, उसका भी फ्राक बदलकर कंघी कर दे। ख्याल था पिताजी के कमरे में होगी। बच्ची का मन नाना के ही कमरे में लगता था। कनक ने झांका। पंडित जी पलंग पर बाहाँ का तकिया बनाए चित लेटे थे। जया प्रेस से रंगीन कागज की कतरनें लेकर कुछ बनाकर उन्हें दिखाने के लिए बार बार पुकार रही थी। पंडित जी आंखें मूंदे हाँ बेटा हाँ बेटा उत्तर देते जा रहे थे, आंखें नहीं खोल पा रहे थे। कनक ने लड़की को नहीं बुलाया। कांता जया को कुछ खरीद कर देना चाहती थी। उसने पूछा, जया को नहीं बुलाया? बहन जी रहने दो, यहाँ रहेगी तो जरा पिताजी को टोकती तो रहेगी, नहीं तो।
कनक और कांता जया को आहट न पाने देने के लिए आंगन में से दबे पांव ड्योढ़ी की ओर चली गई। कांता दो दिन दिल्ली में रहकर जालंधर लौट गई थी। कनक बहुत ध्यान और चिंता से पंडित जी की अवस्था देख रही थी। उनकी सब चिंता और दुख उसी के कारण था। वह लज्जा उसे मारे डाल रही थी। पंडित जी अपनी चिंता छिपाकर साधारण व्यवहार करने का प्रयत्न कर रहे थे, परंतु ऐसा कर नहीं पाते थे। दीवाने गालिब या मुसद्दसे हाली या मोटे अक्षरों में छपी गीता लेकर पीठदार मोढ़े पर बैठ जाते। कनक उनकी ओर कनखियों से देख लेती थी। पंडित जी पुस्तक गोद में रखे रहते, परंतु कनपटी मुट्ठी पर टिकाए चिंता में डूबे रहते। कनक जानती थी उसकी फूटी किस्मत के सिवा उनके सोचने को और क्या था। लगभग एक सप्ताह बाद पंडित जी का व्यवहार फिर पूर्ववत दिखाई देने लगा। संध्या समय जया को कहानियाँ सुनाने और मौखिक गणित सिखाने लगे। कनक सुन रही थी, पिताजी ने जया को गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों की कहानी सुनाई। ब्यौरे से बताया कि दुष्ट लोगों ने उन बहादुर लड़कों को पाँव से आरंभ करके धीरे धीरे ईंटों और चूने से गले तक दीवार में चुनकर कहा कि तुम अब भी अपना धर्म छोड़ दो तो तुम्हारी जान बच सकती है। लेकिन बहादुर बच्चे डरे नहीं। उन्होंने अपना धर्म छोड़ना स्वीकार नहीं किया। उनके सिर भी दीवार में चुन दिए गए। उनके शरीर मर गए, परंतु उनका धर्म, उनका नाम अब भी जिंदा है। कनक दिन भर की थकावट के बाद भोजन तैयार हो जाने की प्रतीक्षा में खाट पर लेट गई थी। दुर्रानी गली की एक पंजाबिन विधवा दोनों समय उनके यहाँ रसोई चौके का काम कर जाती थी। कनक खाट पर लेटी हुई सुन रही थी। उसके पिता उसकी बेटी को समीप लिटाकर कहानी सुना रहे थे। कनक को ख्याल आ रहा था, धर्म के भेद का झगड़ा कब और कहाँ जाकर समाप्त होगा। वह हकीकत राय और गुरु गोविंद सिंह के मासूम बच्चों को ले मरा। उसी झगड़े के कारण वे लोग लाहौर छोड़कर बेघर बार हो गए हैं। धर्म के कारण उस मकान और गली के लोगों को पश्चिम भाग जाना पड़ा। यह सब केवल अदृश्य भगवान के प्रति धारणाओं में भेद से है। पिताजी की बात सुनने की इच्छा के कारण ठीक से सोच नहीं पा रही थी। सोचने से लाभ भी क्या था। कनक को याद आ रहा था, वह भी बचपन में पिता से इसी तरह कहानी सुना करती थी। कनक ने सुना, जया ने बड़ी तन्मयता से पूछ लिया, वे दोनों लड़के मर गए, फिर क्या हुआ?
पंडित जी ने उत्तर दिया, बेटा, जो बच्चे धर्म और अच्छे काम करने से, सच्ची बात कहने से नहीं डरते, वे बहादुर होते हैं। ऐसे लोग कभी नहीं मरते। जया ने फिर प्रश्न किया, उनका गला काट देते हैं तो भी नहीं मरते? यह सुन कनक को बेटी के भोलेपन पर प्यार आ गया। जया प्रश्न पर प्रश्न पूछती चली जाती थी। याद आया, पिताजी प्राय कहा करते थे, कन्नी, तू भी बचपन में बहुत प्रश्न पूछती थी, बाल की खाल निकालती रहती थी। कनक पिता का उत्तर सुनने के लिए सतर्क हो गई। पंडित जी ने कहा, हाँ बेटा, जो अच्छे काम से नहीं डरते वे कभी नहीं मरते। कनक की नज़र बेटी की ओर चली गई। जया ने अपना पाँव हाथ में पकड़कर फिर पूछा, कभी भी नहीं मरते? सब लोग मर जाते हैं तो भी नहीं मरते? पंडित जी ने उत्तर दिया, हाँ बेटा, वे कभी नहीं मरते। सुनो, उनकी बहादुरी और अच्छा काम देखकर दूसरे लोग बहादुर बनते हैं, धर्म और अच्छा काम करना सीखते हैं। जया ने फिर पूछा, धर्म क्या होता है? पिताजी ने धर्म की व्याख्या की, जो बच्चा कभी नहीं डरता, बड़ों का कहना मानता है, सच बोलता है, किसी की चीज़ नहीं लेता, लालच नहीं करता, गंदी चीज़ें नहीं खाता, साफ सुथरा रहता है, किसी को नहीं सताता, वह बहादुर होता है, धर्म करता है। तुम भी धर्म करोगी और बहादुर बनोगी। मम्मी भी बहादुर है? जया ने पूछ लिया। सुनकर कनक को रोमांच हो आया। पिताजी का उत्तर सुनने के लिए उसने होंठ दांत तले दबा लिए। पिताजी ने उत्साह से कहा, तुम्हारी मम्मी बहुत बहादुर है। मम्मी धर्म करती है, अच्छा काम करने से कभी नहीं डरती, किसी को धोखा नहीं देती। हमारी बेटी भी ऐसी ही बनेगी। कनक ने दीर्घ निश्वास छोड़ा। मैं तो क्या अच्छा काम कर सकी, यह लड़की तो कुछ बन जाए, परंतु उसका मन हल्का हो गया। पिताजी उससे रुष्ट नहीं थे, पिता उसके कारण लज्जित नहीं थे, तो उसे किसी की चिंता नहीं थी। पंडित जी संध्या का भोजन आठ बजे अवश्य कर लेते थे। भोजन के पश्चात एक मील घूम लेने का भी नियम बना लिया था। अंधेरा हो जाने पर गलियों में से बाहर जाने में उन्हें असुविधा होती थी। आंगन की परिक्रमा के कदम गिनकर हिसाब कर लिया था कि सत्तर बार आंगन की परिक्रमा कर लेने से एक मील और छत्तीस गज घूमना हो जाता था। कनक पिताजी के साथ भोजन कर लेती थी तो परिक्रमा में पिताजी का साथ देती थी। उस समय पिता और बेटी सभी तरह की बातें कर लेते थे।
कश्मीर को भारत का अंग मानने के संबंध में युक्तियाँ, गवर्नमेंट की सफलता असफलता, भारत के किसी भी सामरिक गुट में सम्मिलित न होने का औचित्य, अंतर्राष्ट्रीय शांति के लिए भारत की देन, जया की पढ़ाई और स्वास्थ्य, कंचन नरोत्तम के पत्र, दूसरी पंचवर्षीय योजना की संभावनाएँ, सामाजिक, नैतिक और कभी दार्शनिक प्रसंग भी। यह प्रसंग प्राय कई बार दोहराए जा चुके थे। कनक पिता के विचारों और दृष्टिकोण से परिचित थी। कांता के जलंधर लौट जाने के प्राय मास भर बाद कनक को लगा पंडित जी कुछ नए ढंग से या नई नई बातें सोचने लगे थे। कुछ ऐसी बातें जो उनके लिए तीस चालीस वर्ष पूर्व सोचना अधिक स्वाभाविक होता। उचित अनुचित के लिए निर्णय में परंपरा और बहुमत की अपेक्षा अपने विवेक पर भरोसा करने के साहस की आवश्यकता। परिस्थिति के अनुसार जीवन की पूर्णता के लिए जो अनुकूल हो वही उचित है। औचित्य की कोई धारणा शाश्वत नहीं। मनुष्य कर्म का फल अवश्य पाता है। इसका अर्थ यह नहीं कि हम जिन कर्मों को जानते नहीं उनके फल से नियंत्रित हैं, बल्कि यह कि हम अपने प्रयत्न और कर्म से स्वयं को, समाज को जैसा बनाने का प्रयत्न करते हैं, हमारा जीवन उसी के अनुसार बन जाता है। जीवन में प्रयत्न का समय कभी समाप्त नहीं होता। सुकर्म कुकर्म की कसौटी ज्ञान और भावना है। कार्य और कर्म तो क्षण में समाप्त हो जाते हैं, वे मनुष्य को नहीं बाँध सकते। भावना और ज्ञान बहुत समय तक बने रहते हैं, उनसे एक के बाद दूसरे कार्य और कर्म होते रहते हैं। ज्ञान और भावना ही मुख्य है। यदि समझ और भावना ठीक है तो मनुष्य भूलों को सुधार सकता है। भूल की परख तो ज्ञान से होती है। मनुष्य का ज्ञान सदा एक सा नहीं रहता। यदि हम पचास वर्ष पूर्व के समाज की आलोचना अपने आज के विचारों से करें तो कहेंगे उस समय मनुष्य वैज्ञानिक नियमों के संबंध में, औषधियों के संबंध में, खेती और कारीगरी के संबंध में, व्यवस्था और कानूनों के संबंध में भी बहुत गलत फहमियों और भूलों से सीख कर समाज आज यहाँ पहुँचा है। कनक केवल विचार के लिए विचार की इन बातों से उबने लगती थी। कभी यह भी ख्याल आता, पिताजी कहीं बीते सुविधा में जीवन की याद में ही तो नहीं बहक रहे हैं, या आयु बढ़ने और शरीर की शक्ति क्षीण होने पर बुढ़ भस के लक्षण तो नहीं आ रहे हैं। चुपचाप सुन लेती, जो भी हो अब इनका मन हल्का तो है।
पंडित जी ने भोजन के बाद आंगन की परिक्रमा करते हुए बिल्कुल तटस्थ भाव से एक बात कह दी। कनक उसका उत्तर देने में फरवरी की गुलाबी सर्दी में भी पसीना पसीना हो गई थी। उत्तर दे देने के बाद पिता के साथ टहल सकना भी संभव न रहा। अपने पलंग पर जाकर लेट गई। दूसरे दिन प्रातः ही वह बात गिल को बता देने के लिए कनक का मन छटपटा रहा था। उसने बहुत निग्रह से काम लेने का निश्चय किया। बताए बिना रह सकना संभव नहीं था, परंतु बताकर परिणाम क्या होगा? स्थिति को संभाल भी पाएगी? उसका सिर उड़ा जा रहा था। दफ्तर में काम कर सकना संभव नहीं हो रहा था। दफ्तर में तीन बार हाथ फोन पर चला गया कि गिल से संध्या समय मिलने के लिए कह दे, परंतु हाथ रोक लिया। आशंका थी, फिर क्या होगा? उस बाढ़ को रोक सकेगी? उस वर्ष बरसात में यमुना में भयंकर बाढ़ आई थी। वह दृश्य कल्पना में नाच गया। कनक परिणाम के विचार से आत्मनिग्रह में छटपटाती रही। रात इसी परेशानी में नींद भी नहीं आ रही थी। आखिर उपाय सूझ गया। पहले वचन ले लूँगी कि मेरे अनुरोध की रक्षा का वचन देना होगा। कनक को नींद आ गई। कनक की शंका और सावधानी अकारण नहीं थी। गिल ने जालंधर में चार वर्ष तक ऐसा संयम निभाया था, मानो कनक और उनके बीच भी कोई आकर्षण या रहस्य न रहा हो। वह कनक के बड़े भाई की तरह व्यवहार करता था कि उसे बहिन या सखा की सभी कमजोरियां और रहस्य मालूम हो और बहिन या सखा का हित उसका उत्तरदायित्व हो। कनक के हित के विचार से वह सदा पुरी का पक्ष लेना उचित समझता था, क्योंकि कनक का हित पुरी को दोषी प्रमाणित कर देने में नहीं था। कनक के हित में कड़ी बात कर देने में भी संकोच नहीं करता था। कनक भी गिल के हित के प्रति उत्तरदायित्व समझती थी। कनक के अतिरिक्त गिल की चिंता करने वाला और था कौन? कनक ने गिल की भलाई के लिए आग्रह से एक बार गिल को बहुत खिन्न भी कर दिया था। महेंद्र नैयर मंडी बाजार में रहता था तो उसके मकान के सामने ही डॉक्टर बेदी ने भी मकान ले लिया था। नैयर और बेदी की भेंट दस ग्यारह बरस बाद हुई थी, पर देखते ही पहचान गए। विद्यार्थी जीवन में दोनों को टेनिस का शौक था। रिंगले टेनिस टूर्नामेंट में दो तीन बार एक दूसरे का सामना भी किया था। बेदी मेडिकल कॉलेज में और नैयर लॉ कॉलेज में था। जालंधर में भेंट हुई तो दोनों लिपट कर मिले। नैयर और अनूप सिंह बेदी के मकानों में गली की चौड़ाई का ही अंतर था। दोनों परिवारों में खूब आना जाना हो गया था। नैयर को किसी के घर जाने की आदत कम ही थी, परंतु डॉक्टर बेदी के यहाँ कभी कभी जा बैठता था।
नानो या धीरू को छींक भी आती तो कांता बेदी भ्राजी को दिखाकर या बुलाकर राय ले लेती। बेदी की पत्नी बसंत कौर बहुत मिलनसार थी। उससे भी अधिक कांता को अच्छी लगती थी डॉक्टरनी की देवरानी अमरो, अमर कौर। अमर कौर असाधारण सुंदरी थी, बिल्कुल कलाकार की कल्पना जैसी। एक जबड़े पर नीचे की ओर दिठोने जैसा घाव का दाग था, शायद इसलिए कि इतने नूर पर नज़र न लग जाए। स्वभाव भी वैसा ही सौम्य। बोलती कम थी, जब बोलती बोली में लाज और मिठास घुली रहती। कनक अमरो को बहन के घर दो ही बार देखकर उस पर मुग्ध हो गई थी। उसकी करुण कहानी सुनी तो स्तब्ध रह गई। डॉक्टर अनूप सिंह बेदी का भाई ईश्वर सिंह बेदी भी डॉक्टर था। उसने भी मिंटगुमरी में प्रैक्टिस आरंभ की थी। विभाजन से बरस भर पहले ही उसका विवाह हुआ था। ईश्वर सिंह ने प्रैक्टिस के लिए चौड़े बाजार में दुकान ले ली थी। विभाजन से छह मास पूर्व ही वह अमर कौर को लेकर गली के कोने पर दुकान के ऊपर के कमरों में रहने लगा था। आसपास अधिकांश मुस्लिम बस्ती थी, चार छह घर ही हिंदुओं के थे। शहर में सनसनी फैल गई तो डॉक्टर अनूप सिंह ने छोटे भाई को अपने यहाँ ही आ जाने के लिए कह दिया था। उनकी गली में सब बस्ती हिंदू सिखों की थी। वह स्थान उनके लिए सुरक्षित था। ईश्वर सिंह ने कहा, उसकी गली से एक भी परिवार भागा तो पड़ोसियों का हौसला टूट जाएगा और पड़ोस के मुसलमानों का हौसला बढ़ जाएगा। उसने भाई के यहाँ से बंदूक और कारतूस लेकर रख लिए थे। ईश्वर सिंह बंदूक लाया तो अमरो ने कौतूहल से बंदूक को देखा था। ईश्वर सिंह ने प्यार से पूछा, तुम बंदूक क्या जानो, पहले भी कभी देखी है? अमरो रिटायर्ड सूबेदार की पोती थी। उसने बताया, उसके घर में बंदूक थी। दादा को शिकार का भी शौक था। उनकी ज़मीनों की सीमा पर तालाब थे, वहाँ जल मुर्गियाँ बहुत आती थी। दादा सुबह शाम घूमने जाते तो बंदूक हाथ में रहती थी। कभी पोते पोती घर पर होते तो उन्हें भी साथ ले जाते थे। अमरो कई बार जल मुर्गियों पर बंदूक चला चुकी थी। दादा जब भी उससे फायर करवा देते तो दो दिन तक बेचारी के कंधे में दर्द बना रहता था। साई की गली में 19 अगस्त की संध्या समाचार पहुंचा कि चौड़े बाजार के हिंदुओं पर आक्रमण हो गया है। मुस्लिम पुलिस पर क्या भरोसा किया जा सकता था। साई की गली से लगभग पचास आदमी शस्त्र लेकर चौड़े बाजार के हिंदुओं की सहायता के लिए गए। उनके पहुंचते पहुंचते प्राय सब कुछ समाप्त हो चुका था। सशस्त्र हिंदुओं के आ जाने से उपद्रवी मुसलमानों की भीड़ भाग गई। अमर कौर दूसरी मंजिल की खिड़की के नीचे बंदूक हाथ में लिए बेहोश पड़ी थी। उसके कपड़े खून से लथपथ थे। गोद की बच्ची गोली लगने से मर चुकी थी। उसका पति ईश्वर सिंह कई गोलियां लग जाने से मरा पड़ा था।
डॉक्टर अनूप सिंह ने बताया, गरीब लड़की कितने फायर कर सकती थी, दो चार फायर किए होंगे। झटके से दाईं ओर का हंसली की जोड़ खुल गया था। कंधे के नीचे बाहां पर छर्रा धंस गया था। एक छर्रा जबड़े को छील कर गया था। बेहोशी की हालत में उठाकर घर लाए। महीना भर कैंप में रहे, फिर जालंधर पहुँचे। अमर कौर डॉक्टर के हाथों में थी, इसलिए बच गई। बसंत कौर ने बताया, अमर कौर बहुत ही चुस्त और हंसोड़ थी, परंतु पति और लड़की की मृत्यु और स्वयं सहे जख्मों के प्रभाव से प्राय दो बरस तक बिल्कुल सुन्न हो गई थी। फिर सोचा होगा, जिंदगी है तो पत्थर बनी रहकर तो नहीं बिताई जा सकती। मैट्रिक पास थी। उसने अपने जेठ से अनुरोध किया कि वह कोई काम सीख ले। डॉक्टर अनूप सिंह ने स्वीकार कर लिया। सोचा लड़की किसी तरह जीवन के प्रति कुछ रुचि अनुभव करे। अमर कौर ने हेल्थ स्कूल का कोर्स कर लिया था। सन उनसठ में धीरू के जन्म के समय उसी ने सब काम संभाला था। वह कांता के ही यहाँ आ गई थी। कांता और कनक की वह इतनी अपनी हो गई थी कि वे उसे अमर या अमरो कहकर पुकारने लगी थी। कलाकार की कल्पना से शब्द पुरी के ही थे। कनक ने गिल के सामने अमरो के शील सौंदर्य की सराहना की तो गिल ने भी कहा था, ऐसी युवती को देख पाना ही सौभाग्य है। अमर अपने जेठ जेठानी के लिए बोझ नहीं थी, वे ऐसा समझते भी नहीं थे। सहृदयता के कारण वे इस बात के लिए तैयार थे कि जो होना था हो चुका। जवानी में कदम रखती युवती जीवन भर एकाकीपन की यातना में क्यों पड़ी रहे। यदि अमरो माने तो उसका विवाह हो जाए। स्वयं ऐसी बात कहना नहीं चाहते थे, पर आपत्ति न होने का संकेत देते रहते थे। डॉक्टर बेदी अक्सर गिल को बुला लेता था। कई लोगों ने भांप लिया था कि अमरो को गिल अच्छा लगता था। कांता और कनक इस विषय में पुरी की ईर्ष्या भी भांप गई थी। बसंत कौर ने कांता के कान में बात की। कांता ने नैयर से परामर्श करके अत्यंत रहस्य के रूप में कनक और पुरी से कहा। कनक ने आश्वासन दे दिया, गिल भाई को मैं मना लूँगी। कनक के अंतरम में इच्छा थी कि गिल का विवाह हो जाए, इस काम में सहायता दे। वह गिल के प्रति किए अन्याय का प्रतिशोध कर देना चाहती थी। गिल का विवाह हो जाने पर उसके साथ अधिक निसंकोच हो सकती थी। गिल ने उत्तर दिया, क्या फिजूल बात करती हो, मुझे ब्याह का ख्याल ही नहीं है। कनक अवसर मिलते ही गिल को समझाने लगती, स्वयं तो कहते हो उसे देख पाना सौभाग्य है, उससे अच्छी लड़की और क्या हो सकती है। तुम्हारी संगति में पढ़ने बात करने का अवसर मिलेगा तो देखना। बहुत प्यारा स्वभाव है।
ठीक है, लड़की बहुत अच्छी है, इसलिए मैं ब्याह के लिए तैयार हो जाऊं? अजीब बात है, उसके संबंध में मुझे कभी ऐसा ख्याल नहीं आया। कनक ने जिद नहीं छोड़ी, कहा, तुम्हें एक साथ देखकर हमारी आंखें तृप्त हो जाएंगी, इससे अच्छी जोड़ी की तो मैं कल्पना नहीं कर सकती। गिल बार बार अनुरोध से चिढ़ गया था। मेरी जोड़ी बना देने का क्या मतलब? मैं क्या नस्ल बढ़ाने के लिए हूँ? ऐसी बात है तो मैं बेदी के घर कभी नहीं जाऊँगा। वह बात तो आई गई हुई, परंतु जालंधर में गिल ने कनक से कितनी ही बार एकांत में बातें की, पर उसने न कभी कनक को स्पर्श करने की इच्छा की और न बातचीत में रहस्य उत्पन्न करने का कोई संकेत किया। कनक खूब जानती थी कि गिल को पुरी जरा भी पसंद नहीं था। वह जालंधर में कनक के कारण ही था। यह बात मन में गहरी कसक पैदा कर देती थी। गिल को दिल्ली से भी कई पत्र आ चुके थे कि वहाँ काफ़ी अच्छा अवसर था। कनक को इन बातों से गिल के प्रति कृतज्ञता और गर्व अनुभव होता था। सामाजिक संबंध न होकर भी गिल पर उसका भरोसा था। सोचती थी, सचमुच संयमी लोह पुरुष है, पर उसके प्रति प्यार की चिंता भी मन में आ जाती थी। कनक अलीगंज में नौकरी करते समय जया को घर छोड़ जाने के लिए आई थी तो दिल्ली में गिल से पहली बार भेंट हुई थी। गिल को मालूम था कि पुरी और कांता कनक को समझाने के लिए आकर असफल लौट गए थे। गिल उसे बात कर सकने के लिए राजघाट पर ले गया था। सब कुछ सुनकर उसने पूछा था, क्या ये अंतिम निश्चय है? बिल्कुल अंतिम, गिल ने समझाया। केवल अपनी इच्छा और अपने विश्वास से ही तो सब कुछ नहीं कर लिया जा सकता। संभव है परिवार और समाज के विचार से तुम्हें फिर सोचना पड़े। मैं जितना सोच सकती थी सब सोच चुकी हूँ। हो सकता है आत्महत्या कर लूँ। मुझे एक आशंका है, उस स्मृति से तुम्हारे मन में कोई आत्मगलानी या लज्जा की गांठ तो सदा के लिए नहीं बैठ जाएगी। मुझे तो कोई कारण नहीं लगता। अपनी भूल को भूल मान लिया है। मैं उसे भूल जाना चाहती हूँ। कोई चाहे तो अपराध कह ले, उसे सहने के बजाय मुझे अपराध का दंड मंजूर है। कनक अलीगंज से जब भी दिल्ली आती थी, गिल से अवश्य मिलती थी। दोनों दूर तक अकेले घूमने जाते थे। बहुत सी बातें कहने की रहती थी। गिल का व्यवहार जालंधर जैसा ही था। कनक अलीगंज की नौकरी छोड़कर दिल्ली में आ गई तो गिल का व्यवहार बदल गया। कनक विचित्र यंत्रणा में थी। गिल को रोकने के लिए पहले अपने आप को रोकना आवश्यक था। अपने आप को रोक सकने के लिए अपने रोम रोम श्वास श्वास से लड़ना आवश्यक था। गिल ने खींच कर कहा, अब भी तुम मुझसे भागती हो। हम पति पत्नी नहीं हो सकते? तुम मुझे नहीं चाहती जैसे मैं अमरों को नहीं चाहता।
कनक ने आत्मनिग्रह की पीड़ा से नाराज होकर कहा, तुम्हें जो कहना है कह लो, बेशक मेरा मुंह ना देखो। तुम मेरी वास्तविक स्थिति नहीं जानते। मुझे अपनी नज़र में चोर अपराधी बनाकर गिराकर तुम्हें क्या संतोष मिलेगा? मेरा क्या है, आत्मगलानी नहीं सह सकूंगी, यमुना में डूब मरूंगी। अपना ख्याल करो, लोगों की नज़र में तुम्हारी क्या स्थिति होगी? डॉक्टर साहब, चड्डा भाई, तारा तुम्हें क्या समझते हैं? उन सब के सामने अपने आप को और मुझे लज्जित करोगे? कनक रुलाई न रोक सकी। सबके विचार में इतना गंभीर, उदार, समझदार गिल उसके समीप कितना बेबस और आपे से बाहर हो जाता था। देख कर कनक स्वयं विवश हो जाती थी। कनक गिल की नाराजगी पर छिप छिप कर रोती थी। उस रोने में कितना गर्व और माधुर्य था, यही तो सबसे बड़ी कठिनाई थी। एक ही उपाय था, कनक ने गिल से एकांत में न मिलने का दृढ़ निश्चय कर लिया था। कनक ने गिल को फोन पर काफ़ी हाउस की भीड़ में छः बजे मिलने के लिए कह दिया था। गिल आया, पर उससे पहले गिल और कनक का परिचित सरकारी पत्रकार मित्तल उसके साथ आ बैठा था। एक विदेशी सरकार से छात्रवृत्ति पाकर भारतीय रंगमंच के विषय में अनुसंधान करने वाले मिसेज रैना भी आ बैठी थी। गिल के आ जाने पर वे लोग और भी जम गए। कनक पछता रही थी, कहाँ आ बैठी। काफ़ी हाउस में शांति से बात कैसे हो सकती है? पूरा समय प्रधानमंत्री के व्यवहार पर बहस होती रही। प्रधानमंत्री काम किस समय करते हैं? प्रतिदिन पत्रों में उनका वक्तव्य होता है। प्रति सप्ताह कोई शिलान्यास या कोई उद्घाटन, कला प्रदर्शनी या बच्चों के जलसे का उद्घाटन, किसी पुल का उद्घाटन, यात्रा व्यवसाय के लोगों का सम्मेलन हो या दार्शनिक तत्वों के लिए सम्मेलन हो, उद्घाटन के लिए प्रधानमंत्री सदा प्रस्तुत हैं। प्रधानमंत्री की यात्राओं, दौरों और भाषणों की कोई सीमा नहीं। प्रधानमंत्री की प्रत्येक यात्रा के समय कम से कम चार पाँच सौ आदमी प्रबंध में व्यस्त हो जाते हैं। इस अपव्यय का कुछ ठिकाना है? प्रधानमंत्री सदा कहते हैं, यह भाषणों का नहीं कार्य का समय है। स्वयं प्रतिदिन भाषण का ही उदाहरण देते हैं। कनक काफ़ी हाउस में गिल से बात नहीं कर सकी। बात कर सकने के लिए दोनों कनाट प्लेस से साथ साथ पैदल चले। साढ़े सात बज गए थे। झुटपुट अंधेरा हो गया था। कनक आठ बजे तक घर पहुंच जाना चाहती थी। भीड़ से निकलकर बाराखंबा रोड पर आते ही बोली, एक खास बात कहनी है, परंतु पहले वचन दो कि मेरा अनुरोध मानोगे। तुम्हारी कौन बात मैंने नहीं मानी, फिर भी खास बात है, इसलिए वचन लूंगी। क्या वचन चाहती हो? मेरा अनुरोध मानने का वचन दो, तभी बात बताऊंगी। ऐसी क्या बात है? है ना, बहुत ही खास बात है। हाँ, खास है।
यूँ बांध लेना क्या उचित है? विश्वास रखो, मैं अनुचित बात नहीं करूँगी। क्या मेरा विश्वास नहीं है? है, तभी तो वचन मांग रही हूँ। अच्छा, वचन दिया। पिताजी को फिर जालंधर से उनका पत्र आया था कि वे इस तरह कब तक प्रतीक्षा करते रहेंगे। कोई सीमा होनी चाहिए। यदि कुछ कर बैठे तो उन पर धैर्य न रखने का दोष न लगाया जाए। पिताजी ने कह दिया कि जिस संबंध में कोई तत्व या सार नहीं है, उसे बनाए रखने में कोई लाभ नहीं है। वह तो केवल कानूनी बंधन है। ऐसा संबंध दोनों ओर के लिए व्यर्थ मानसिक बाधा के अतिरिक्त और कुछ नहीं है। इसे समाप्त कर देना उचित है। मुझसे पूछा, मैंने हाँ कह दी है। पिताजी कह रहे थे, जीजा जी को पत्र लिखेंगे कि उनसे बात करें। बिना क्रोध और उत्पात किए इस संबंध को कानूनी तौर पर समाप्त कर दिया जाए। डाइवोर्स? और क्या? पिताजी ने स्वयं कहा है। यही तो कह रही हूँ। मैं बरस भर से यही कह रहा था, तो गलत बात कह रहा था। मैं अपने मुख से कैसे कह देती? गिल और कनक मंडी हाउस के चक्कर में टैक्सी के अड्डे के समीप थे। गिल ने हाथ उठाकर आवाज़ दी, टैक्सी। हाय, क्यों? कनक ने आपत्ति की। पैदल बात करते करते चलेंगे, टैक्सी में ही बात करेंगे। टैक्सी सड़क पर आई तो गिल ने कनक की पीठ बाह में ले ली और अकाट्य अनुरोध से कहा, इस घटना की बधाई में तो एक चुंबन देना ही होगा। कनक अपनी मूढ़ता में भी पूर्व निश्चय से गिल के कंधे को हाथ से हटाकर परे हो गई। जल्दी से बोली, सुनो सुनो, तुमने मेरी बात मानने का वचन दिया है। क्या? गिल ने रूठे स्वर में विरोध किया। कनक की मुंदी हुई पलकों से कानों में आंसू आ गए। प्लीज़ एक्सक्यूज़ मी, होंठ काट कर बोली, जब तक इस बात का निर्णय न हो जाए मुझे नहीं छूना। वैसे ही रहोगे जैसे जलंधर में थे। गिल मौन हो गया। कनक ने गिड़गिड़ा कर कहा, गिल्लू, सब कुछ तुम पर ही निर्भर है। तुम बहुत दृढ़ हो। मुझे अपने पर नहीं, तुम पर भरोसा है। तुम्हारे पाँव छूती हूँ, सहायता करो। केवल छः मास और। गिल निश्चल मौन रहा। गिल्लू, नाराज न हो, कनक ने बहुत ही कातरता से अनुरोध किया। अच्छा, ठीक है।